जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों ने संसद में संविधान दिवस पर हुई चर्चा, राज्य स्तरीय किसान सम्मेलन और प्रदेश में शीतलहर की खबरों को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। दैनिक भास्कर ने संसद में हुई संविधान दिवस पर चर्चा की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार भारत के संविधान के 75 वर्षों की गौरवशाली यात्रा पर संसद में चर्चा हुई, जिसमें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और Congress सांसद प्रियंका गांधी ने अपने विचार रखे। वहीं राजस्थान पत्रिका ने भी संविधान दिवस पर संसद में हुई चर्चा की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार चर्चा को संबोधित करते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि भाजपा ने संविधान को जिया है। वहीं सांसद प्रियंका गांधी ने अपने भाषण में संविधान की पालना पर जोर दिया। दैनिक नवज्योति ने मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आयोजित हुए राज्य स्तरीय किसान सम्मेलन की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार सम्मेलन में मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma द्वारा 70 लाख से अधिक किसानों के खातों में 700 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए। वहीं महिलाओं को डेयरी बूथ भी बांटे गए। पंजाब केसरी ने प्रयागराज में महाकुंभ के मद्देनजर प्रधानमंत्री द्वारा किए गए विकास परियोजनाओं के उद्घाटन की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार प्रयागराज में प्रधानमंत्री ने साढ़े पांच हजार करोड़ की विभिन्न विकास परियोजनाओं का उद्घाटन करते हुए कहा कि महाकुंभ से देश की आध्यात्मिक पहचान को नई ऊंचाई मिलेगी। राजस्थान पत्रिका ने विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से छात्रों द्वारा किए जा रहे प्रतिभा प्रदर्शन की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार विभिन्न इंटरनेशनल ओलंपियाड और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेकर बच्चे अपने हुनर को तलाश रहे हैं। वहीं शैक्षणिक विशेषज्ञ के अनुसार गत वर्षों में वैश्विक प्रतियोगिताओं में प्रदेश के छात्रों की रुचि बढ़ी है। दैनिक भास्कर ने तेलुगु अभिनेता अल्लू अर्जुन को गिरफ्तार किए जाने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार फिल्म पुष्पा टू के प्रीमियर के दौरान मची भगदड़ में हुई एक महिला की मौत के मामले में अभिनेता को गिरफ्तार किया गया। वहीं हाईकोर्ट द्वारा उन्हें जमानत दे दी गई। समाचार जगत ने प्रदेश में शीतलहर के प्रकोप की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार गत दिनों में घटते तापमान के साथ ही प्रदेश के अधिकांश जिलों में शीतलहर का प्रकोप देखा गया। वहीं प्रदेश में फतेहपुर सबसे सर्द शहर बना रहा। अंग्रेजी समाचार पत्र इंडियन एक्सप्रेस ने हाल ही में शतरंज विश्व चैंपियनशिप जीत सबसे युवा चैंपियन बने गुकेश पर विशेष खबर को प्रकाशित किया है। समाचार पत्र द्वारा गुकेश के अनुभव, खेल को लेकर तैयारी और भविष्य में भारत का प्रतिनिधित्व करने पर प्रकाश डाला गया है।
तो ये थी जयपुर से प्रकाशित आज के समाचार पत्रों की सुर्खियां।